मैं हूँ आपके साथ रूपाली शिर्मा तो चले बुलेटिन की शुरुवात करते हैं और आपको बता दे उत्राखन को लेकर अगर बात की जाए तो इस वक्त उध्योगिक एवं विकास विभाग को लेकर अगर बात की जाए तो मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी ने प्रदर्शनी में लगे विभिन स्टॉलो का निरक्षन किया कारिक्रम में उन्हें हरेला उद्यान का वर्च्वल शुभारम एवं प्रकाशे तसाहित्य का विमोचन किया गया इस अफसर पर विभिन जन्पदों से आए प्रगती शील क्रिशिकों को स्मृती चिन एवं प् परित क्रांती के अग्रदन के रूप में अपनी एक अलग पहचान बनाने वाले गोविंद वल्लप पंत क्रिशी एवं प्रध्योगिक विश्व विद्याले द्वारा आयोजित स्कारिक्रम में आप सभी महानुभवों के बीच आकर मुझे अत्यंत हर्ष का अनुभव हो उन्होंने बताया कि बद्रिगाय का क्लोन भी विश्व विद्याले द्वारा तयार किया जाने वाला है और ये जल्द ही तयार कर लिया जाएगा उन्होंने सभी किसानों से वेग्यानिकों से मिलकर आधूनिक जानकारिया लेकर लाब उठाने की अपील भी की है सबी किसान बाईयों को बहुत रहेंगें। इसमें आपको बतादे कि विकास नगर में भारत जंता पाती द्वारा सदस्यता अभ्यान जो है चलाया जा रहा है और आपको बतादे कि भारती जंता पाती के द्वारा जो सदस्यता अभ्यान चलाया जा रहा है वैं जोर शोरों से चल रहा है और इसी क्रम में विकास नगर की ग्राम बेरागी वाले में OBC मोच्चा भाजपा के जिला अध्यक्ष रविंदर धीमान के नेत्रेतु में सदस्यता अभ्यान चलाया गया वहीं OBC मोचा के प्रदेश अध्यक्ष राकेश गिरी सदस्ता अभ्यान के कारेक्रम में पहुंचे और ग्राम बेरागी वाले के कशप मोहला में लोगों को भारते जन्ता पाटी की सदस्ता ग्रहन करवाई वही उनके द्वारा बताया गया कि भारते जंता पार्टी इस समय सभी जगा पर सदस्यता अभ्यान चला रही है इसी क्रम में ये सदस्य विकासनगर ग्राम बेरागी में चलाया जा रहा है और भारत्य जंतापाती का यही लक्ष है कि जादा से जादा लोगों को देशपर में सदस्यता दिलाई जाए है कि जाए जमतापाटी के रच्ट एद्याक्ष और यही अलाई लेकर आपर अफला खंड ने ने प्देश के यह मुक हंतरी आदिने सच्का सिंगामीजी ने हमारे देश के आज प्रणेश के और बन रहंगा गृण पूरे परदेश में यह हमारे सदस्ता के लुग हो गया तो पूरे देश में हमारे अध्या जी के अंगे सब्सक्राइब बात करों तो तुराखंडी के पहले परश्चित तारिक तक हमारे 13 लाज के लगवाद है हमारे सदस्ते बने चुब और वर्तुमान में अध्या नापर लिकार निवादान सवां इस समय तक कि दो लाग और बढ़ते पंद्रा लाग बन चुकी है और इस तारिक से लेकर पंद्रा थारिक दिया वियान इस अभ्यान को सभी मौचे अब अपने इसकर से चुरूत है पर अजिकास नगर में यहां पर सच्छा समाज के बेट कर दिए भी तरह करता है नहीं है तो परकी दिन चार समाजों के बीच जाकरके बादे जंता पार्टी में सब्सक्राइब करा रहे हैं सब्सक्राह। म करताओं तरह्ण सब्सक्राहएं कुछा। कि वहीं आपको बता दे कि विकास नगर की अगर बात की जाए तो 80 सालों से राम लीला का जो प्रोग्राम है वो मनाया जा रहा है और आपको बता दे कि इसमें विकास नगर चौक बाजार में लगभग 80 वर्षों से जो राम लीला का आयोजन किया जाता रहा है वहीं इसी क्रम में चौक बाजार में भव्यराम बारात का आज भी आयोजन किया गया जिसमें श्री राम का किरडार विष्टू दूबे कर रहे हैं वहीं इस राम बारात में अलग-अलग ढ़ांकियां भी देखने को मिल रहे हैं वहीं अगर बात की जाए राम बारात की तो मंडी चोक से शुरू होकर में बजार विकासनगर से होते हुए डाक पत्थर रोड तिराहे पर पहुंची वहीं से ये राम बारात राम लीला ग्राउंड में संपन हुई उसके बाद श्री सनातन धर्मसभा के वंडारे में भी लो विकासनगर के बाद आपको बता दे कि हल्दवानी में भी उत्रखन की सबसे बड़ी राम लीला अरेली का आयोजन किया गया जिसमें आपको बता दे कि हल्दवानी की अगर बात की जाए तो मर्यादा पुर्शोतम भगवान श्री रामचंदर के विवा पर रामबारात का भव्या आयोजन किया गया जिसमें शेहर के हजारों लोगों ने शिरकत की इस दोरान रामबारात निकलने से पूरा शहर भगवा में हो गया राम बारात लुटरिया बाबा आश्रम से राम लीला मैदान तक गई इस दोरान जग़ जग़ लोगों ने पुश्प वर्षा कर राम बारात का स्वागत किया राम बारात में विवन प्रकार की धार्मिक जांक्या भी निकाली गई भगवान श्री राम की बारात पूरी तरह है। और मैं मादुर्गा से प्रातना करती हूँ कि वो महिलाओं को इतनी शक्ति दे कि कभी उनको किसी के सहारे की जरुवत ही ना पड़े वो अपने अपरात के लिए खुद सक्षम हो जाएं, खुद दुर्गा का रूप ले, खुद चंडी का रूप ले, मैं यहीं शुपकामना हिल्प विभाव हिर्य शहर जो रहा है उससे हमारे मंदλिर लेकर राम यह रहाए थी जान को दे खरके राम सीता की विवा को देखके आज हमारी बहनों के दिल है, उनके बन में जो jet Heiser है भाई बैन मेरे सभी बांदू बंदू लोग यहाँ पर आए वे हैं और मैं यही कहना चाहती हैं आप सब लोगों को कि आप लोगों को फूले फले और नवरात्री की सभी प्रदेश रासियों को हार्डिक शुक्ता मैं धर्वाइब आप सर्वा प्रासी शुम मंदिर दोवरा जो बक्ती महीं महौल देख रहे हैं रामबरात का आयोजन हो रहा है यह अलवानी में हर साल जो है पॉस्ट नवरात्री पे निकलती है जो नीचे मंदिर से चल करके रामदा ग्राउंड दो जाती है और यह बहुत अच्छी बात है कि सारे संगटन एक मज़ वहीं पर आपक जो हमारे लिए बहुत जादा उक्योगी होती है उनने कहा कि उनके दवारा प्रदर्शनी का आपकी अब लोकन किया गया, उन्होंने देखा कि प्लास्टिक का जो विकल्प यहां देखने को मिला, उससे कहीं न कहीं हम अपने परियावरन और प्रित्वी को पचा सकते हैं। उन्होंने आयोजकों को इस तरह की प्रदर्शनी की आयोजन के लिए शुपकामनाई दिया और ये भी कहा कि इस तरह की प्रदर्शनिया आगे भी लगती रहें। प्रदर्शन दराई हैं। और जो हमारे गाओं में जो मिलाएं अपना समूँ चलाती हैं। चोटे-छोटे रोजान के लिए बहुत जारू जन्रेट करती हैं। उन सब को यहां पर आउसर दिया गया है। जो लगत भारती हैं इनको बहुत बदाई दूंगा। जब लोग देखते हैं सामने देखते हैं तो उससे परवित होते हैं। लोग यहां पर आएंगे परवित होते हैं। कुछ अपने नए स्टार्ट अप करनी की प्रेणाउन को में लिए। वाइब्रेंट उत्राखंड इसका नाम हमने दिया है। यह पहले हम हरिद्वार में आयुजित किया हमने दो साल तक। यह थर्ड एडिशन है जो हम देरादून में आयुजित कर रहे हैं। इसमें लगबग 500 इस्टोल लगे है। और लगबग देश के 10-12 राज्यों से कंपनिया इसमें भाग ले रहे हैं। उसके साथ साथ भारत सरकार के Research Institute जैसे Survey of India, CSIR, DRDO इस तरह के कहीं इंस्टिउट बढ़ चड़के इसमें भाग ले रहे हैं। जो उनकी अनुसंदान है नहींने वो बच्चों को और या जो विजिटर हैं उनको परदर्शित कर रहे हैं। तो दूसरा इसमें उत्रा खंट सरकार के भी Energy विबाग के कहीं इस्टोल लगे हुए हैं। और Science Technology विबाग के इस्टोल लगे हुए हैं। तो मेरा ये मानना है कि इस तरह के आयोजन, Awareness के लिए नई तकनीक से लोगों को आवगत कराने के लिए बहुत जरूरी है। मानने परदान मंतरी जी का सपना है विक्सित भारत। तो विक्सित भारत जबी बन सकता है जब हम नई तकनीक से आमजन को जोड सके। तो उसी इसे प्रेणना लेना है। दोईवाला की अगर बात की जाए तो आपको बता दे कि यहां से एक ख़बर सामने आ रही है जहां बीएसफ एडवेंचर एंड एडवांस प्रशिक्षन संस्था की कमांडेड महेश कुमार नेगी ने बताया कि बीएसफ का परवत रोहन का गोरवशाली इतिहास रहा है। और आपको बता दे कि इसी में बहादूर बीएसफ महिला परवत रोहियो ने माउंट मुकुंट इसट पर चड़ने का सफल प्रयास किया है। यह अभ्यान लगातार खराब मौसम के कारण बहुत चुनोती पूर रहा है। प्रतिकूल जलवाई उस्ति और अत्यादिक परतिरंगा और बीएसफ दोज फेहराने में सफलता हासल कर इतिहास बना दिया है। दलकाउद देशिय महिला सशक्तिकरन एवं साहसे खेलों में महिलाओं की भागिदारी को भड़ावा देने के साथ साथ सथ सथ भारत सथ हिमाले का संदेश भी है। यह पॉसिबल हो पाया, उस वज़ा से धीरे-धीरे डिफेंस और पैरा-मिलिटरीज में आया, वूमन इंपॉर्मेंट को लेके। इंस्पिरेशन भी है, और यह है कि टफनेस इस मेंटल गेम, कि वो हमारी मेंटालिटी पे है, कि माइंड हमारा कितना स्ट्रॉंग है, क्योंकि एक टाइम के बाद ऐसा आता है, कि जब फिजिकल खतम हो जाता है, और एका विल पॉवर डिफाइन करता है, तो यह और वूमन बढ़ रहा है हर चीज में, तो यह देश के लिए हमारे लिए भी एक प्राउड की बात है, और स्पेशली जैसे हम जो गाउं के लोग है, हम भी गाउं से बिलॉंग करते हैं, और यहां तक हम आए, तो इसमें वूमेन इंपॉव्मेंट का भी बढ़ावा है, हमारे गाउं प्राउड के लिए प्राउड के लिए बिजा गया था, जिनमें इनोंने सक्सेस पुलीज को क्लाइब करके जो है, चार ने क्लाइब कर लिया था, और तो इसमें जलवाई उखरा उने के लावा, चार भी पाईस जार, सड़े बाईस जार फीट तक अपने आपको डाला और कई दिन तो वहा रहे है, तो यह बहुत बड़ी प्लब्दी है, वहिला ससस्त के लिए इनके तरफ एक कदम है, और आने वाले टाइम में इस तरह के और भी adventure sports होते रहेंगे, और में इनके बागिदारी भी बढ़ती रहेंगे, तो यहाँ पर इंडर बाईस कोई है नहीं, महिला है और पुरुष दोनों एकी समाने, उनके अंदर भी वही काबलियत है तो पुरुषों में और वो हर एक फील्ड में आज की देट में सबसे आगे है, बढ़ाई में भी सबसे आगे है और सभी कामों में, तो मेरे उनको यह कहना है कि आपना हिमत बनाया रखें, इस बीएसेब का और जो है तेश का किरंगा उस पे भी फैरा है और अपना महिला सस्ति की करन और महिला शक्ती का भी जो है आप अपना उदारन पेश करें, एजिएसर पूपीशन के तरहाए चले खबरों का सिलसला ऐसे ही जारी रहेगा, लौट टेक छोटे से ब्रेक के बाद बिना लाइफ जैकेट के तैर कर अपना ही पिछला रिकॉर्ड टोडने उत्रे टिरी के मोटना गाउनिवासरी तिर लोग सिंग रावत वे उनके दोनों पूत्र रिशबुर, पारस और पहली बार टिरी बांजीर में उनके साथ उत्रे टी-एच-डी-सी के जूनियर ओफि बता दे किस्थाने लोगों ने उनका पूरा प्रोत्साहन जो है किया और उसके बाद जब उन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया तो उनका फूल मालाओं पे ढोल वजा कर स्वागत किया गया पारस ने बताया कि वे वर्तमान में पतंजली यूनिवरसिटी में बी-पी-ई-एस की पढ़ाई जो है वो कर चुके है और साथी साथ फिलहाल आपको बता दे कि इस सफलता पर उन्होंने ये भी कहा कि इस उपलब्दी को भढ़ाने में उनके पिता का काफी मार्क दर्शन जो है उन्हें मिला है मौके पर उनके साथ आई-टी-बी-पी एडवेंचर स्टीरी वे एस्डी-आर-फ की टीम भी मौझूद रही थी थाकेते हैं नियुके और था है यह और लगजा पिशाए इस चाड़ी है तराकी में इसका पहले से होबी रही है और यह चीज पर बहुत पहले से परियास रब था कि इस तीरी जील में इसको मौकत दिया जाए इसके लाओ इसने जो है हमारा जो ग्रेटर चैनल है जो हमारी बिटेंगी उस चैनल पे भी इसने परियास किया था लेकिन इसे परमिसर नहीं मिली थी तो उसके बाद जो है अपका जो डिपार्मेंट है इस बात को लिएकर कितना खुश है सर हम क्या बोलते जो इसने उपलबदी पराफ्त करी है हरिजगी जीने यह हमाले बहुत बड़ा एक आयाम है और भविसे में इस जील में ऐसे मौके जो हैं इस एक सेट बैक एक जागमिल बना लिया जीने कि भविसे में जो आने वाली पीड़ी है वो भी अथक परियास करे इस वाले जो जो आयाम है इसमें आगे हो रिकोर्ट की कायम तरहे है यह तो गौड गिप्टी यह है भई बच्पन से हमने स्विमिंग के चकर में तो खैर माते है अपने पिताजी लोगों की मार बहुत खाई बच्पन में डंडे उखाया हमने सर पे लगे बहुत खाया ले तो इस बीच आपने किनकर्ण चुनोतियों के शामना की है कोटी कलोनी से और यहां तक पहुचने में चुनोती तो खैर कुछ नहीं है थोड़ा कानी भी ठीक ही था इतना कोई ज्यादा ठंड़ तो था नहीं नॉर्मली था पानी और बागे ठीक तो आपका अनुभाव इस चांस नहीं मिल पा रहा है इसलिए औरों को भी चांस दिया जाए तो इसी के साथ देरादून की अगर बात की जाए तो आपको बता दे वहां के नवनियुक्त जिलादिकारी जोकी आटियों की अगर बात की जाए तो वहां पर लगातार एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं आपको बता दे की लगातार जिलादिकारी सरकारी दफ्तरों का निरक्षन कर रहे हैं जिलादिकारी दिन निकलते ही आटियों कारे आले पहुंचे और आटियों के रिकॉर्ट रूम का निरक्षन किया गया इसके साथ ही आम जंता से भी बातचीत की गई लाइसंस बनवाने आये कुछ लोगों से भी जानकारी जो है उनके द्वारा हासिल की गई और अधिकारियों को निर्देश भी दिये गए हैं कि कार समय पर किया जाए इसके साथ ही जिल अधिकारी के निरक्षन के बाद आटियो कार्याले में जमावणा लगे हुए दलालों में भी खलबली मच् एक जार्पर अधिक विजिए को भॉट खिया है आइंगेंस लिएरिंग ऑफिशल और यहां पर एक्षिन पर शार्थ यहां पर विवस्ता है जुरूस्पराइन की जिन्मधारी एमिस्टेशल लेगे जितने भी इनके रिपार्ट्स है जितने भी इनके बजट्स दीग्श चार्ट्स है उनको सबको अस्तीज कर दिया गया है आगे हमारी तथीव में विश्टिप मीटिंग सेडूल है वाप इंको कॉल किया गया अलॉंग इस देया में लॉट प्लैन आउट पर शिरूस्टेशल चलिए उत्रखन के इस बुलेटिन में इतना ही खबरों का सलसला ज सौरी रहेगा आप जुड़े रही कुलिस्तान न्यूज के साथ